नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज आप सभी के साथ बात करूंगा बाजार के ऊपर। बाजार में जो है गिरावट बढ़ती हुई दिख रही है एंड इस time Nifty more than 200 points गिर चुकी है। अगर निफ्टी की बात करूं स्पेशली तो two twenty four, two twenty two points की गिरावट देखने को मिल रही है। 17,400 के आसपास मार्केट आती हुई दिख रही है और ये जी गिरावट है इस समय निफ्टी डेज लो पे ट्रेड कर रही है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या विषय है आज के सेशन में, क्यों आ रही है ये गिरावट शायद आपको समझ नहीं आ रहा होगा। लेकिन अगर कल गिरे होते बाजार तो आप कहते हैं कि अमेरिका के बाजार में रेट हाइक्स हुए हैं, अमेरिका के बाजार गिरे हैं, उसके चलते बाजार गिर गए। लेकिन कल नहीं गिरे, कल इसीलिए मैंने आपसे कहा था अभी खतरा टला नहीं है। अब आप उसका इंपैक्ट देख सकते हैं। देखिए डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम सभी इमर्जिंग मार्केट्स हैं, हम फॉलो करेंगे ही करेंगे यूएस मार्केट को, लेकिन हम एक आउट परफॉर्मर है, इसको भी हमें नहीं भूलना चाहिए। हम उतना नहीं गिरेंगे लेकिन गिरेंगे, इतना आप समझ लीजिए। जो एक स्मार्ट निवेशक है वो हमेशा प्राइस को फॉलो नहीं करता, कभी कभार प्राइस के साथ उसे अपना दिमाग भी लगाना पड़ता है। अब कल के सेशन में आप देख रहे हो कि रुपए में 1% से ज्यादा की कमजोरी आ रही है और आप कह रहे हो कि मार्केट स्ट्रेंथ दिखा रही है, इंडियन इक्विटी मार्केट नहीं गिरेगी, तो आप गलत पढ़ोगे मेरे भाई। इसीलिए कल मैंने आपसे पहला वर्ड यूज करा था अभी खतरा टला नहीं है, और दूसरा वर्ड ये था कि मंडे से पहले काम ना करें। आप अगर देख लीजिए, आप, आपको समझ नहीं आ रहा होगा, आप शायद नेगेटिव आपका व्यू बन रहा होगा, लेकिन अब बाजार सपोर्ट के पास पहुंच रहा है। अब नेगेटिव बनने का मूड नहीं, अब मतलब नेगेटिव होने का समय नहीं है। सत्रह तीन सौ अगर ये ब्रेक होता है तो डेफिनेटली और बड़ी गिरावट हो जाएगी। अब हमारे पास एक, देखिए मैं ये नहीं कह रहा यहां से तेजी हो जाएगी और ये भी नहीं कह रहा अब और मंदी बची है, मैं क्या कह रहा हूं अब मेरे पास एक सपोर्ट है, अब मेरे पास एक रेंज है जिसको मुझे दिखता है मैं इससे ज्यादा रिस्क नहीं लूंगा। मेरे पास एक जो रिस्क है वो बहुत पास आ गई है सत्रह तीन सौ, लेकिन मैं निफ्टी में बाई की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूं। अगर कोई लेना चाहता है तो डेफिनेटली यहां से भी बीस पच्चीस पॉइंट नीचे मिले तो ले सकते हैं, लेकिन चार्ट्स के अकॉर्डिंग ऐसा लग रहा है कि बहुत ही ज्यादा तेजी से गिरावट हो रही है, प्रेशर के साथ है, नेगेटिव है। और आप अगर डाउ जोन्स को देखें तो वहां पे भी देख लेते हैं कि कैसा हाल है, लेकिन उससे पहले रुपए की कमजोरी और बढ़ती हुई दिख रही है। डाउ फ्यूचर्स भी डेज लो के ट्रेड कर रहे हैं, लगभग वन हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट्स की गिरावट है। अगर रुपए की बात करूं तो वहां भी मैं आपको बता दूं कमजोरी बढ़ती हुई दिख रही है। सुबह हमने देखा था जब लगभग बाईस पैसे कम, अभी तो थोड़ा सा रिकवर हुआ है रुपए, सुबह बाईस पैसे कमजोर था, इक्यासी के ऊपर था, लेकिन अभी केवल छह पैसे कमजोर है, अस्सी पॉइंट नाइन टू पे आ गया। तो यहाँ रुपए में स्ट्रेंथ लौटी है, ये एक अच्छी चीज है। अब यहाँ पे आपको बाय करना है। अब कौन से स्टॉक्स खरीदने हैं उस पे आता हूं। Three stocks to buy now, यानी तीन शेयर खरीदने हैं मेरे अकॉर्डिंग, मुझे जो पसंद आ रहे हैं अपने अकॉर्डिंग, मींस की मैं अपने अगर खरीदूं तो ये तीन शेयर हो सकता है मेरी टॉप प्रेफर्ड पिक हो इस समय। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले मेरे पास कुछ कमेंट आए हैं डीवीज लैब को लेकर, कह रहे थे thank you Divi's lab, Divi's lab आज रॉकेट हो गया। तो आज कुछ भी नहीं हुआ है। आप अगर आपने मेरे कहने से खरीदा है तो आप निश्चिंत होकर रखिए। आओ आज तो वन हंड्रेड फोर रुपीज़ वो ये तो रॉकेट ही हो गया, मैंने अभी अभी देखा एक्चुअली।
तो ये तो काफी बढ़िया मूव आ रहा है। और फार्मा डिफेंसिव में देखिए आईटी की पिटाई चल रही है, अब एफएमसीजी और फार्मा भी नहीं चलेंगे तो क्या चलेगा डिफेंसिव में। ये तो मार्केट को जब गिरते हैं तो सपोर्ट देंगे, तो अभी टेंशन फ्री यार, ये 4000 वाला कैंडिडेट तो शॉर्ट टर्म में, और आप निश्चिंत बने रहें, पैसा बनेगा आपका, मैं आपको देगा। ये तो ऐसा स्टॉक है जितना ज़्यादा होल्ड करेंगे उतना ज़्यादा पैसा बनेगा। एंड अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली आप ये भी समझ लीजिए, जो तीन स्टॉक है उन तीन में मेरा आज एक डिवीज लैब ही है। ये एक ऐसा शेयर है जो आप एक सौ पाँच रुपए की जो तेजी आज वो मत देखिए, आज वापस ये एक सौ पाँच रुपए सारे छोड़ देना, तब भी मैं आपसे कहूँगा आपको डरना नहीं, खरीदना ही चाहिए। आप ये समझिए कि ये लॉन्ग टर्म Portfolio में फिफ्टी परसेंट की कैगर से बढ़ने वाला स्टॉक है। आप मुझे बताइए, अगर आपका मैं कहूँ पाँच साल में आपका पैसा ढाई तीन गुना हो जाएगा तो आपको क्या बुरा लगेगा? आप तो कहोगे ठीक है, बस वो ढाई साल बिताने वाली बात है। तो पहला स्टॉक डिवीज लैब है, दूसरा स्टॉक इन्फोसिस है, और तीसरे स्टॉक के बारे में मैं बताऊं उससे पहले इन्फोसिस पे कुछ बात करना चाहूंगा। अभी पिछले कुछ दिनों में आईटी स्टॉक्स में काफी गिरावट चल रही है। अब ब्रोकरेज हाउसेस कहीं ना कहीं दोबारा से इस स्टॉक पे थोड़े ऊपर के टारगेट्स देने लगे हैं। इतनी गिरावट के बाद सत्रह सौ, कोई सोलह सौ पैंसठ का दे रहा है, कोई साढ़े सत्रह सौ का दे रहा है। बट आपको ये भी समझ में आना चाहिए क्यों गिरे थे और कितना गिर चुके हैं और अब यहाँ से कैसा दिखता है। कंपनी तो खराब नहीं है, मैनेजमेंट खराब नहीं है, कारोबार खराब नहीं है, आगे की आउटलुक जो है वो थोड़ी सी एसेंचर ने गाइडेंस कम करी है, हो गया सब, बस दैट्स ऑल, अब खरीद लो, सिंपल सी बात है। तो ये मेरा इन्फोसिस पे भी व्यू है जो मैंने आपको समझाया। एक और चीज बता दूं, ये तीनों स्टॉक लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से हैं। थर्ड स्टॉक की बात करूं तो ये एक केमिकल का स्टॉक है और मेरे हिसाब से यहाँ पे मेरी जो रिकमेंडेशन है आपके लिए, या एक, एक काम करते हैं, लॉन्ग टर्म नहीं एक शॉर्ट टर्म में लेके चलते हैं, ठीक है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो आज के सेशन में रिलैक्सो बीस रुपए गिरा है, यहाँ खरीदारी करने की सलाह है। पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कैंपस में तूफानी तेजी आई है, मेट्रो में तूफानी तेजी आई है, मिर्जा इंटरनेशनल तो अलग ही रफ्तार में भाग रहा है, एंड ये तो मार्केट लीडर है यार। तो ये मुझे लगता है यहाँ से साढ़े ग्यारह सौ, ग्यारह सौ बीस रुपए तक इजीली आपको जल्दी आता हुआ दिखेगा, दिवाली तक भी आ सकता है और आसपास दिवाली नियर बाय। बट ये यहाँ से आपको बीस से पच्चीस परसेंट के रिटर्न आने वाले आठ से बारह महीने में डेफिनेटली देगा। तो ये मेरी तरफ से तीन टॉपिक्स हो सकती हैं आपके लिए। होप आपको तीनों पसंद आए होंगे। एंड स्टॉक्स में तो आपको मुझे पता है कि कोई कमी लगी नहीं होगी, ये तीनों ब्लू चिप हैं, हालांकि रिलैक्सो ब्लू चिप नहीं है, बट हाँ एक शानदार स्टॉक तो है ही। Thank You So Much For Watching This Video, have a great day guys.